30-31 अगस्त को मनाएंगे रक्षा बद्धन का तेवार इसलिए दो दिन बोल रही हूँ क्योंकि दोनों दिन ही मुहरत है मुहरत क्या है? स्क्रीन पर देख लिजे पहले तो ये तो हो गई जो है दोनों दिनों के मुहरत की बात आज इस वीडियो में खास क्या है आपके लिए? खास है उन बहनों के लिए और उन भाईयों के लिए जो रक्षा बंदन का तेवार मनाने वाले हैं बहनों क्लेस लिए क्योंकि मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपनी राशी के नुसार क्या डिमांड करना है अपने भाई से लेने के लिए और भाईयों को कि अगर आप चाह रहे हैं बहनों को कुछ दें और वो देना भी पड़ता है चाहें ना चाहें क्योंकि रक्षा बंदन का तेवार है अगर बहन राखी बांध रही है तो कुछ ना कुछ तो गिफ्ट देंगे ही तो चलिए, एक एक करके सभी 12 राशी वालों को जल्दी से बता देती हूं, भाईयों बहनों को, कि देखिये, सुनिये, और इसी according gift के demand कीजिए, बात करते हैं सबसे पहले मेश राशी की, अगर आपकी बहन की राशी मेश है, तो आपको क्या करना है, अपनी बहन को उगते हु तो जितने भी व्रिशब राशी वाले हैं, उन सभी के, अगर आपकी बहन हैं व्रिशब राशी की, तो सबसे पहले तो लौड शुक्र हुगा, आप शुब ग्रह सफेध होता है, तो आप सफेध मोती देख सकते हैं अपनी बहन को, इसके अलावा आप जो है, इस रंग के क में ले सकते हैं, तो ग्रीन कलर की कोई चीज़ आप के लिजिए, जी हाँ, कोई सिनरी या फिर आप जो है, ग्रीन कलर का प्लांट ले सकती हैं, उन से ग्रीन कलर के कपड़े ले सकते हैं, तो आप अपनी बहन को, अगर आपकी बहन की राशी मथुन है, तो ग्रीन कलर की च सफेद रंग की जो दोडते हुए गोड़ी की तस्वीर होती है वो भी आप दे सकते हैं या फिर आप सिल्वर सरिल्टर जांदी से जुड़ा हुआ कोई सामान को देते हैं तो बहुत शुब रहेगा बारी सिंग राशी की सबसे पहले आपको बता दू आगर आपके बहन की राशी जो है वो सिंग है या फिर आप जो अगर कोई फीमिल देख रही है आपकी राशी सिंग बनती है तो भाई से क्या लेना है आप उनसे गोल्ड ले सकती है जी हां सोना आप ले सकती है बहुत ही आराम से क्योंकि सिंग क कि जो स्वामी होते हैं वो होते हैं सोरी दियोता तो आप सोने के आभुशन तौफे में ले सकते हैं बारी आप कन्या राशी के लिए अगर बहन की राशी कन्या है तो आपको क्या उनको गिफ्ट करना चाहिए आप उनको ग्रीन कलर के कपड़े ग्रीन कलर की कोई चीज आप क तो अगर आपकी बेहन की राशी तुला है तो आप क्या गिफ्ट कर सकते हैं उनको जो उन की लिए बहुत ही जादा शुभ रही aaps उनको moon की image, चंदरमा की तस्वीर gift कर सकते हैं, या फिर आप white या फिर pink color के कपड़े, jewelry, ये सब चीज़े दे सकते हैं, आप white color के pendant दे सकते हैं, बारी अब वृष्चिक राशी की, वृष्चिक राशी वाले, आप अगर आपकी बहन की राशी वृष्चिक बनती हैं, तो आप उनको क्या दे सकते हैं, आप उनको तामबे की चीज़ कोई gift कीज़े, तो उनके लिए बहुत ही ज्यादा शुब रहेगा, लखी रहेगा, red color की भी कोई चीज़ आप उनको gift कर सकते हैं, बारी अब धनु राशी की, तो अगर आपकी बहन की राशी धनु बनती है, तो आप पीले color की चीज, yellow color की चीज़ उनको gift कीज़े, आप पीतल की कोई शुब नहीं का है, या आप dark color की, यानि black छोड़के, क्योंकि black को शुब नहीं मानते, हाला कि शुनी का रंग जो है, हम काले से भी करते हैं, तो आप चीज़े दे सकते हैं, उनको खास तर पर electronic सामान, तो electronic तो इतनी चीज़े हैं, कि बहने आप आराम से अपने भाई के साम सान भी दे सकते हैं, या फिर आप उनको dark color की चीज़े जो है, वो gift कर सकते हैं, तो ये सब चीज़े उनके लिए शुब रहने वाली हैं, उनके luck को भी boost करेंगी, बारिया मीन राशी की, अगर आपकी बहन की राशी मीन है, तो आप उनको कोई yellow color की, या फिर nature से related आप उनको कोई gift कर सकते हैं, आप yellow color की चीज़ उनको तौफे में देते हैं, तो बहुत शुब रहेगा, तो हमने आपको बताया एस वीडियो में, कि अगर आपके बेहन की राशी आपको पता है, तो उनकी राशी के कॉडिंग उनको gift कीजिए, या फिर अगर आप सुन रही हैं, आप आपको अपनी राशी पता है, तो अपने भाई को लिस्ट तुरंत पकड़ा दीजे, अभी रक्षा बंदन में थोड़ा टाइंग है, मिलती हूँ आप से अगली वीडियो में, जाने से पहले आप सभी भाई बेहनों को रक्षा बंदन की धेर सारी शुब कामना है,